हेलो दोस्तों, तो आज हम करने वाले हैं प्रिसीशन इन्वेस्टमेंट कास्टिंग के बारे में। देखिए इसमें दो मेथड होते हैं, एक होता है लॉस्ट वैक्स मेथड जो मैंने करवा रखा है ऑलरेडी, ऊपर लिंक दे रहा हूं, वहां से आप क्लिक करके देख सकते हैं, और दूसरा है shell moulding. तो आज हम करने वाले हैं shell moulding के बारे में। तो ये क्या है? तो shell moulding कुछ इस तरह से है। इसको बनाने का मेथड थोड़ा सा अलग है। पहले हम क्या करेंगे, इसमें मोल्ड जो होता है ना, मोल्ड वो बार बार हम बनाएंगे, ठीक है। वो किस तरह से, ठीक है, वो कुछ इस तरह से है कि सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे एक जिस शेप का हमें प्रोडक्ट चाहिए ना, तो वो प्रोडक्ट हम पहले ही बना लेंगे, ठीक है। वो प्रोडक्ट एक पैटर्न कह रही है, तो पैटर्न हमारे पास तैयार होगा। उस पैटर्न को हम गर्म करेंगे, बहुत गर्म जो है वो पैटर्न यहाँ पे रख देंगे, इस बॉक्स के ऊपर उल्टा उल्टा इस तरह से रख देंगे। रखने यहाँ रख दिया, और ये यहाँ पे होगी सैंड, क्या होगी, सैंड, रिफ्रैक्टरी मटेरियल, तो वो हमारे पास होगा। तो ये क्या करेंगे हम, इसको पकड़ के उल्टा कर देंगे, ठीक है। एक डब्बा है ना हमारे पास, इसको पकड़ के उल्टा कर दिया। जब उल्टा करेंगे तो ये जो हमारे पास रिफ्रैक्टरी मटेरियल ये सारा गिर गिर जाएगा, इसके ऊपर गिर जाएगा। यहाँ पे गिरने से क्या होगा कि यहाँ पे चिपकना शुरू हो जाएगा, इसके साथ, इसके साथ बाइंड होना शुरू हो जाएगा। और ये क्या करने करेगा, इस तरह से बाइंड होगा ना, तो हम फिर से दोबारा इसको सीधा कर देंगे, इस तरह से इस बॉक्स को दोबारा इस, इस पोजीशन में लाएंगे। तो इस पोजीशन में ला, लाने से होगा क्या कि हमारे पास ये जो रिफ्रैक्टरी मटेरियल है ये पूरा इसके साथ चिपक जाएगा, और जो भी कुछ एक्स्ट्रा बचा है, जो भी कुछ एक्स्ट्रा बचता है ना इसमें से, वो नीचे गिर जाएगा, वो यहां गिर जाएगा। चलो ये गिर गया, और जो हमें रिक्वायर्ड लेयर थी वो लेयर बन जाएगी। और इसी तरह की इसका सेकंड पार्ट वो भी बना लेंगे, और इन दोनों को इसके फ्लास्क के अंदर रखेंगे। ये फ्लास्क है, इसके अंदर हम रखेंगे, फ्लास्क के अंदर रख दिया। अब मेरे पास ये प्रोडक्ट एक्चुअल में जो बनाना है उस तरह का बन जाएगा। इसके अंदर हम क्या करेंगे, मोल्टन मेटल डालेंगे। जो भी रिक्वायर्ड प्रोडक्ट है, जो मेटल का बनाना है, वो हम मोल्टन इसके अंदर डाल देंगे, इसके अंदर डाल देंगे। ओके, तो ये यहाँ पे दिखा सकता हूं मैं, इस कलर से दिखा दूं तो ये हम इस तरह बना देंगे। ओके, और ये धीरे धीरे क्या करेगा, सॉलिडिफाई होना शुरू हो जाएगा। जब सॉलिडिफाई होगा तो ये फाइनल प्रोडक्ट मेरे पास तैयार हो जाएगा, ठीक है, तैयार हो जाएगा। इसमें देखिए बहुत ही एडवांटेज वाली बात जो है, ये सारे, ये देखो प्रोसीजर आसान नहीं है, काफी टाइम लगता है इसको सारा करने में, तो लेकिन इसमें भी फायदा यही है, जैसे हमने पढ़ा था ना लॉस्ट वैक्स मेथड में, इसमें भी हमारे पास फायदा ये है कि डायमेंशनल एक्यूरेसी होती है। इसमें डायमेंशनल एक्यूरेसी बहुत ही अच्छी मिलती है इसकी, ठीक है, एक्यूरेसी। और इसमें भी फायदा ये है कि सरफेस फिनिश बहुत अच्छा होता है, इसका सरफेस फिनिश बहुत ही अच्छा होता है, ठीक है, ये सरफेस फिनिश बहुत अच्छा मिलेगा। तो आपको जो प्रोडक्ट मिलेगा उसके बाद उसके ऊपर मशीनिंग करने की जरूरत नहीं है, आप सीधा उसको यूज कर सकते हो, ठीक है। बहुत ही कम जरूरत पड़ती है, ठीक है, बहुत ही कम होता है कि उसके ऊपर आपको बहुत ज्यादा मशीनिंग करनी पड़ेगी, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है। और प्लस डायमेंशनल एक्यूरेसी, जो एग्जैक्ट वैल्यू आपको माइक्रोन्स में चाहिए वो आपको मिल सकती है इसके हेल्प से। जो हमारे पास सबसे बेसिक होता है ना सैंड कास्टिंग, उसमें, अ, सर्फ सबसे ज्यादा रफ सरफेस मिलता है और इसमें उसके अंदर हमें इतने ज़्यादा टॉलरेंसेस रखने पड़ते हैं, इतने ज़्यादा प्रॉब्लम आती है कि उसको साफ करना, सरफेस को बनना, दोबारा मशीनिंग करना, तो काफ़ी ही ज़्यादा प्रॉब्लम वाली बात है। तो वहाँ पे एक्यूरेसी नहीं मिल पाती, लेकिन यहाँ पे मिल पाती है। लेकिन इसमें लिमिटेशन भी है। लिमिटेशन क्या है कि ये स्मॉल साइजेस के लिए ठीक है, लेकिन बड़े साइज के लिए नहीं है। स्मॉल साइज के लिए बहुत अच्छा है। और देखिए ये एक्सपेंसिव भी है, ये एक्सपेंसिव है, इसमें ज़्यादा हमारे पास लेबर कॉस्ट पड़ती है क्योंकि काफ़ी प्रोसेस लंबी है तो एक्सपेंसिव पड़ता है। लेकिन जब आपको लार्ज स्केल प्रोडक्शन करनी होती है तब ये इकोनॉमिकल हो सकता है, ये प्रोसेस इकोनॉमिकल होता है। ये था shell moulding के बारे में। अगर आपको समझ आया तो लाइक का बटन जरूर दबा दें। Thank you, thank you so much.